हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर। दोस्तों, एनएचपीसी लिमिटेड में आईटीआई ग्रेजुएट और डिप्लोमा पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिस की एक लेटेस्ट भर्ती निकाली गई है और इसी के बारे में आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। अगर बात करें इस वैकेंसी के नोटिफिकेशन पर तो ये स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा होगा, इसे आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस भर्ती में ग्रेजुएट, टेक्नी डिप्लोमा और आईटीआई तीनों ही तरह के कैंडिडेट्स के लिए पद निकाले गए हैं और जो पद निकाले गए हैं इनकी कुल संख्या है सत्तर, सत्तर पद कुल निकाले गए हैं। इसमें सेलेक्ट होने के बाद आपको एक वर्ष तक अप्रेंटिस का मौका दिया जाएगा। आगे हम आईटीआई पास कैंडिडेट्स की बात करेंगे, उनको किस तरीके से इसमें फॉर्म भरने का मौका दिया जा रहा है, क्या सिलेक्शन का प्रोसेस है, ये सारी बात हम जान लेते हैं। सबसे पहले बात करें कि आईटीआई की किन ट्रेड्स को यहाँ मौका दिया गया है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि आईटीआई की electrician, lineman, wireman, power electrician, fitter, machinist, instrument mechanic, mechanic, mason, इन ट्रेड्स के लिए यहाँ पर मौका दिया जा रहा है। इन ट्रेड्स के लिए यहाँ पर पद निकाले गए हैं तो वो अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए मांगी गई है, तो इसमें आपको टेंथ पास होना ज़रूरी है, सबसे पहली चीज़। सेकंड चीज़, आपको आईटीआई पास होना ज़रूरी है, जो मैंने ऊपर आपको ट्रेड बताई है उनमें से किसी एक ट्रेड में, ठीक है, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए आपकी मिनिमम एज चौदह वर्ष होनी चाहिए एक एक जनवरी दो हज़ार चौबीस तक। तो एक जनवरी 2024 तक अगर आप 14 वर्ष कंप्लीट कर चुके हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा मौका है इसमें अप्लाई करने का। इसके अलावा अगर आपने पूर्व में कहीं अप्रेंटिस की हुई है, अप्रेंटिस का कोई प्रमाण पत्र है, तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है, इस भर्ती में सेलेक्ट होने के बाद आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अप्रेंटिस एक्ट के अंतर्गत जो स्टाइपेंड के रूल्स हैं, कितना स्टाइपेंड दिया जाता है, उस अनुसार आपको वेतन स्टाइपेंड के रूप में दिया जाएगा। स्टाइपेंड जो कि सात हज़ार से लेकर आठ हज़ार पचास रुपये प्रति माह आईटीआई वाले कैंडिडेट्स के लिए हो सकता है। ठीक है, आगे मैं आपको बता दूं इस भर्ती में सिलेक्शन का क्या प्रोसेस रखा गया है। इस भर्ती में सिलेक्शन के लिए आपका एक इंटरव्यू होगा और उस इंटरव्यू के लिए आपको कॉल लेटर जारी किया जाएगा, आपको सूचना दी जाएगी और उसी के अनुसार आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू में सेलेक्ट होने के बाद आपको इसमें सिलेक्शन मिलने वाला है। इस भर्ती में अप्लाई आपको दो स्टेप में करना है। सबसे पहले आईटीआई वाले कैंडिडेट्स की अगर बात करें तो आपको अप्रेंटिस इंडिया पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। अप्रेंटिस इंडिया में अगर रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आपको नहीं मालूम है तो आई बटन पर क्लिक करके आप हमारी वीडियो देखकर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करना बिल्कुल फ्री है। किसी भी अप्रेंटिस की भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको अप्रेंटिस इंडिया पर रजिस्टर्ड होना ज़रूरी होता है, तो इस पर आप रजिस्ट्रेशन अवश्य कर लें। इस पर रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद आपको एक फॉर्म फिलअप करना है। ये फॉर्म आपको इस वैकेंसी की पीडीएफ में नीचे की ओर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन परफॉर्मा आईटीआई, ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड करने को मिल जाएगी, तो वहाँ से आप इसकी प्रिंट निकलवा लें। और इसमें काफ़ी बेसिक डिटेल्स मांगी गई है, जैसे कि कैंडिडेट्स का नाम, जेंडर, उसका फादर नेम, एड्रेस, ठीक है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आपका mobile number, contact details etcetera. तो ये सारी डिटेल्स आप इस फॉर्म में फिलअप कर दें। साथ ही इसमें आपका एक फ़ोटो, लेटेस्ट पासपोर्ट साइज का फ़ोटो लगा दें और अप्रेंटिस रजिस्ट्रेशन नंबर ये अनिवार्य रूप से आपको भर देना है, ठीक है। इस तरीके से आपको फॉर्म भर देना है। अब इसमें आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या साथ में लगाना है ये भी आपको इस पीडीएफ में पढ़ने को मिल जाएगा। डॉक्यूमेंट्स टू बी एनक्लोज में आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपको पता लगेगा कि आपको आपके एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स, आपकी एज प्रूफ और टेक्निकल क्वालिफिकेशन यानी आपकी टेंथ की मार्कशीट, आपके आईटीआई का मार्कशीट सर्टिफिकेट, उसका प्रिंट निकलवा लेना है। उसको प्रिंट निकलवा के आपको उस पर आपका साइन कर देना है जिससे कि वो सेल्फ अटेस्टेड हो जाए। इसके बाद आपको आपका मूल निवासी प्रमाण पत्र का जेरोक्स चाहिए, आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट का जेरोक्स चाहिए, ठीक है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट ओरिजिनल चाहिए। यहाँ मैं आपको एक सुधार करना चाहूँगा, कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको एक ओरिजिनल लगवाना होगा जो कि गेजेटेड ऑफिसर से वेरीफाई होना चाहिए, इशू होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आपको S C, S T, O B C category वाली पोस्ट में अप्लाई करना है तो उसका आपको सर्टिफिकेट लगाना है, आपका एक पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो और साथ में एक एनवलप जो कि पैंतालीस रुपये के पोस्टल स्टाम्प के साथ आपको होना चाहिए। उस एनवलप में ये सारे डॉक्यूमेंट्स उस फॉर्म के साथ आपको पैक कर देना है और ये डॉक्यूमेंट्स और ये एनवलप आपको यहाँ पर मैं एड्रेस बता देता हूँ। यहाँ सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन में अगर आप देखेंगे नीचे की ओर तो एड्रेस दिया हुआ है जिस जो कि है group senior manager HR Loktak power station NHPC limited Churachandpur Manipur. यहाँ पर आपको कुरियर बाय पोस्ट भेज देना है। यहाँ पर एक और ऑप्शन दिया हुआ है जो कि बहुत अच्छा है, आप आपके फॉर्म और डॉक्यूमेंट्स को स्कैन कर कर ईमेल आईडी दी हुई है H R Loktak at at the rate N H P C dot N I C dot in, इस पर ईमेल भी कर सकते हैं। तो ये काफ़ी ईजी हो जाएगा, तो आप इसको ईमेल के माध्यम से आपका फॉर्म भी सबमिट कर सकते हैं। अगर बात करें डेट्स की तो मैं आपको बता दूं जो अप्रेंटिस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है वो 20 दिसंबर 2023 रखी गई है। इसी तरीके से आपका जो फॉर्म है वो अगर आप courier, by post, speed post, by hand किसी भी तरीके से भेजना चाहते हैं वो 20 दिसंबर 2023 तक ही भेज सकते हैं शाम को 5 बजे तक। इसके अलावा आप इसे ईमेल भी कर सकते हैं, ईमेल पता मैंने आपको बता दिया है। तो ईमेल के माध्यम से फॉर्म भेजना काफ़ी आसान रहने वाला है, तो इसका उपयोग आप ज़रूर कर सकते हैं। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप इस वैकेंसी का फॉर्म ज़रूर भर दें, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का संस्थान एनएचपीसी लिमिटेड काफ़ी प्रतिष्ठित संस्थान है। इसके अलावा आईटीआई से जुड़ी इसी तरह की अप्रेंटिस की लेटेस्ट वीडियोज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, टेक केयर।